हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं ये बहुत ही प्यारा blanket बनाऊंगी। इसका फर्स्ट वीडियो जो है अपलोड हो चुका है, उसमें मैं इस स्टेप को कैसे इस सब पीसेस को एक साइड ज्वाइन की हूँ, आप वो देख सकते हैं। आज मैं ये इस पर ये जो सिलाई दिख रहा है आप लोगों को, इस पर मैं स्ट्रिप लगाऊंगी। वो किस तरह से लगाते हैं आज मैं ये बताऊंगी कि इसको किस तरह से प्रॉपर फिनिशिंग देंगे हम। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनता है। आप मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इसको देखते हैं कि किस तरह से ये बनता है। इसको ये जो जोड़ दिख रहा है सिलाई का, इस पर मैं ये स्ट्रिप लगाऊंगी। सब पर मैं ये स्ट्रिप लगा चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। केवल इस पर मैं एक बाकी है जो मैं बताऊंगी कि इस पर किस तरह से स्ट्रिप लगता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी दो इंच चौड़ी इस तरह से पट्टी लेंगे, दो इंच चौड़ी, और इसको हम इस पर इस तरह से थोड़ा सा ये आधा इंच इधर करके हम इस पर इसको स्टिच करेंगे। यहाँ से शुरू करेंगे जहाँ तक हमारा ये लास्ट आएगा, ये ये सब जोड़, ये सिलाई जो दिख रहा है, आधा इंच छोड़कर हम इस पर इस तरह से स्टिच करेंगे। ये हमारा पूरा नीचे तक ये ये स्टिच होते हुए आधा इंच छोड़कर इस जोड़ से, ये जो जोड़ दिख रहा है इसे आधा इंच पीछे हम इसको स्टिच करते हुए पूरा नीचे तक इसको यहाँ से ख़त्म कर लेंगे। तो इसको पहले मैं स्टिच कर लेती हूँ आधा इंच छोड़कर, फिर मैं दिखाती हूँ कि इसको पीछे पलटकर इस तरह से मोड़कर कैसे लगाएंगे। तो इसको मैं पहले सिल लेती हूँ। इसको हम ये जो हमारा सब बाहर से ये जो दिख रहा है ये बॉर्डर, हम इस पर भी स्ट्रिप लगाएंगे। तो इस इधर हमको लगाने के लिए हम तीन इंच चौड़ी स्ट्रिप लेंगे। इस पर लगाने के लिए हम दो इंच चौड़ी लेंगे और इधर लगाने के लिए हम तीन इंच चौड़ी स्ट्रिप लेंगे, क्योंकि हम इसको पीछे से सिलाई करेंगे। ये जो हमारा दिख रहा है ये सब बॉर्डर, इसको हम पीछे से सिलाई करेंगे और ऐसे पूरा सिलते हुए लेकर नीचे तक जाएंगे। और जब हम इसको इधर पलटेंगे तो हमारा थोड़ा इधर सिलाई में जाएगा और थोड़ा इधर सिलाई में जाएगा। तो दो इंच मतलब इसके बराबर ये जो है इसके बराबर ये भी हो जाएगा।
तो बाहर हम लगाने के लिए स्ट्रिप तीन इंच चौड़ी लेंगे। तो इसको भी मैं लगा लेती हूँ और इसको भी मैं इस पर भी लगा लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ कि दूसरा बार पलट कर कैसे सिलेंगे। मैं ये स्ट्रिप एक साइड का स्टिच कर चुकी हूँ। अब मैं इसको इस तरह से पलटूँगी और इधर ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर स्टिच यहाँ से लेकर जहाँ तक हमारा ख़त्म होगा ये लाइन पूरा इसी तरह से पलट कर और फोल्ड करते हुए हम पूरा नीचे तक इसको फिनिश कर लेंगे। तो हमारा इस तरह से ये बनकर ये वाला इस तरह से रेडी होगा। और पीछे के साइड हम इसको लगाएंगे, ये मैं लगाई हूँ पीछे के साइड, इसको भी हम इधर थोड़ा सा ये कपड़ा छोड़ते हुए यहाँ से शुरू करेंगे पूरा नीचे तक इसको पीछे साइड से, पीछे साइड से हम इसको पूरा सिल लेंगे। और सिलने के बाद हम इसको इस तरह से पलटेंगे और इसको इस तरह से मोड़ते हुए इसको ऐसे करके हम इसको इस तरह से मोड़ते हुए हम इसको भी पूरा स्टिच कर लेंगे यहाँ से लेकर पूरा तक। तो हमारा ये जो रफ एजेस दिख रहा है ये सब, ये सब भी इसके अंदर चला जाएगा और इस तरह से ये बॉर्डर रेडी होगा। तो मैं इन सबको स्टिच कर लेती हूँ। ये, ये इधर मैं इस पट्टी को लगा लूँगी और इधर इसको मैं लगा लूँगी। तो मैं फाइनल लुक इसका दिखाती हूँ। और बहुत ही प्यारा बनकर रेडी हुआ है फ्रेंड्स, हर कलर में ये बनकर रेडी हुआ। आपके घर में जितना भी छोटा-छोटा सा पीसेस है सब इस पर मतलब सिल कर इसको हम रेडी कर सकते हैं। आप अपने घर पर इजीली इसको तैयार कर सकते हैं। जो बाज़ार में मिलता है इतना महंगा महंगा blanket मिलता है, आप उसी, उसी को देखते हुए घर पर ऐसे बहुत सारा स्ट्रिप लगाकर आप इन सब पीसेस को इसमें एडजस्ट कर कर सिल कर रेडी कर सकते हैं। तो इसका मैं फाइनल लुक ये स्ट्रिप लगाने के बाद ये जो बाकी है मैं दिखाती हूँ। हमारा ये blanket बनकर रेडी हो गया है। आप इसे ओढ़ने के लिए भी यूज कर सकते हैं या फिर bedsheet पर बिछाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कितना फिनिशिंग के साथ ये हमारा बनकर रेडी हुआ है। कहीं से भी नहीं लग रहा है कि इसमें छोटा-छोटा पीस इसमें ज्वाइंट हुआ है।
इसी तरह से इजीली आप घर पर अपना ये बना सकते हैं। छोटे छोटे पीस को ज्वाइन करके देखिए आप इस तरह से बना सकते हैं। पीछे भी देखिए, पीछे ये जो बेडशीट है कितना सफाई के साथ ये पीछे लगा हुआ है, थोड़ा सा भी इसमें चुनट नहीं आया है। मैं जिस तरह से बताई हूँ इस पर लगाने, ये इस चादर पर, ये बेडशीट पर आप उसी तरह से लगाएंगे तो थोड़ा सा भी इधर चुनट नहीं आएगी, सफाई के साथ ये लगेगी। फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की वीडियो आप लोगों को कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा मेरी वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।